उसका आकलन करते हुए कई महत्वपुण बिंदु आज सामने रखे हैं और कई जरूरी सुझाव भी दिये और बहुत स्वाभाविक था कि जहां पर मृत्युदर ज्यादा है जहां पर कोरोना का स्प्रेड तेज हो रहा है उन राज्यों सेगात विशेशुप से चर्चा की गई है लेकिन बाकी राज्यों के पास भी काफी अच्छे सुझाव हो सकते हैं तो मैं आगर करूंगा कि ऐसे कोई पॉजिटिव सुझाव जो जरूरी है आपको लगता है वो म भारत सरकार की दर्व से स्वास्ता सचीव की दर्व से प्रेजेंटेशन रखा गया उससे भी सपस्ट है कि एक बार फिर चुनावति पुन स्थिती बन रही है कुछ राज्यों में स्थिती ज्यादा चिंता जनक है ऐसे में गवर्नांस सिस्टिम में सुधार ये बहुत हूं कि साल भर कि लड़ाय के कारण लवस्ता में भी ठकान आ सकती हैं डीलापन भी आ सकता है लेकिन यह दो तिन सप्ता और अगर हम टाइट करें और अधर गवर्नर्स को बराब मजबूत करें इस पर हमने बल देना चाहिए साथ जो आज की समिक्षा में कुछ बाते हमारे सामने स्परस्ट हैं और उन पर हमें विसे ध्यान देने की जरूरत है पहला देश फर्स्ट वेव के समय की पिक को क्रॉस कर चुका है और इस बार के ग्रोथ रेट में पहले से भी ज़्यादा तेज है दूसरा महराष्ट्र चत्रिश्गर्ड पंजाब मत्वदेश गुजरात समें कई राज्य फर्स्ट वेव की पिक को भी क्रॉस कर चुके कुछ और राज्य भी इस वर्तेजी से बढ़ रहे हैं मैं समझता हूँ कि हम सब के लिए इस चिंता का विश्य हैं सीरियस तंसन है और तीसरा इस बार लोग पहले की अपिक्षा बहुत अधिक कैज्यूल हो गए अधिकतर राज्यों में प्रशासन भी सुस्त नजर आ रहा हैं ऐसे में करोना के केसिस की अचानक बढ़ोत्री ने मुश्किले ज्यादा पैदा की हैं करोना के प्रसार को रोकने के लिए फिर से युद्धस तर पर काम करना आवश्य है साथ वे इन तमाम चुनाउतों के बाव जो हमारे पास पहले की अपेक्षा बहतर अनुव है पहले की अपेक्षा अच्छे संसाधन है और अब एक वैक्सीन भी हमारे पास है जन भागीदारी के साथ साथ हमारे परिश्रमी डॉक्टर्स और हिल्थ वर्टर्स हेल केर स्ट्राइब ने स्थीति को समालने में बहुत मदद की और आज भी कर रहे हैं आप सभी में अपने पहले के अनुभाओं का प्रभावी डंग से उप्योंग अपिक्षित है अब आप कल्पना कीजिए कि गत्व और जिन दिनों में हमारे हाल क्या है हमारे पास टेस्टिंग लेप नहीं थे इवन मास्ट कहां से मिलेगा यह भी एक चिंता का पीपी केट नहीं था और उस समय हमारे लिए बचने का एक मात्र साधन बचा था लॉकडाउन ताकि हम व्यवस्ताओं के एक दम से जितना तेजी से बढ़ा सके और वह हमारी स्ट्रेडिजी काम आई हम व्यवस्ताओं को बना सके समसाधन खड़े कर पाएं हमारी अपनी capability बढ़ाई दुनिया से जहां से प्राफ्ट कर पर्ताओं के समय δologist लेकिन आज चुक यह आज जब हमारे पास सब समसाधन तो हमारा बल्ल और यह हमारे गवन्वांनस की करको की हैं हमाब्ल माइक्डिय चोटे कर्फियों पर होना चाहिए क्या चोंटे-चोटे कंटेन्वें पर सबसे ज्यादाा साहिवारा भरा नेकी वहां मेरा आग्रह है कि उसके लिए शब्द प्रव्व हमेशा करे कोरोना कर्फ्यू ताकि कोरोना के प्रति एक सज़क्ता बनी रहे कुछ लोग और इंट्लेक्ट्ट्विव डिभेट करते हैं कि क्या रात रात कर BLACK के प्रयोग को क्यों कि हर रख्यक्ति को कर्फ्यू समय होता है तो है में चयाद कर्काइम अब काल में दो और बाकी जीवन व्यवस्ताओं को कम सेक्षम प्रभाव होता है है अच्छा होगा कि हम कारो ना कर्फिव रात को 9 बजे शुरू करें रात को को एजुकेट करने के लिए काम आ रहा है तो हमने इसके तरफ ध्यान देने के लेकिन मैंने पहले कहा अब हमारे पास व्यवस्था इतनी हो चुकी है माइक्रो कंटेन्मेंट जोन उसी पर बल दीजिए आपको अच्छे प्रणाम मिलेंगे हां उसमें जड़ा सरकार को थोड़ी मेहनत ज्यादा पड़ती है गवननंस को टाइट रखना पड़ता है हर चीज को माइनूटली अफजर करना पड़ता है लेकिन यह मेहनत रंग लाएगी कि मुझे विश्वास कीजिए दूसरी बात है हमने पिछली बार कोवीड का आंकड़ा दस लाग एक्टिव केसे से सवा लाग तक नीचे लाग दिखा दिया था एक जिस रणदीती पर चलते हुए संबभ हुआ वो आज भी उतने ही सटिक है और मजा देखिए उस समय सफलता हमी लोग ने पाई थी तब समसादन भी कम थे आज तो समसादन ज़ादा है और अनु बहुत तेजी से नीचे लाग सकते हैं पिको उपर जाते रोग भी सकते हैं और अनुभव कहता है कि टेस्ट ट्रेक ट्रीट कोवीड एप्रोप्रियेट बिहेवियर और कोवीड मैनेजमेंट इनी चीजों पर हमें बल देना है और आप देखिए अब एक विशा ऐसा आया ह है मैं आप सभी मुख्यमंत्रियों से आगरे करता हूं कि आप अपने राज्य की मश्री के द्वारा थोड़ा अगर एनालिसिस करें सर्वे करें और एक सवाल का जवाब हमें मिल सकता है क्या मैं इसको सवाल के रुप में कह रहा हूं होता क्या है कि इन दिनों कोरोना में य लिकिन आप भी उसको राज्य में करवा सकते हैं पहले करोना के समय क्या होता था हल्के फुल के सिंटेम्स भी लोग डर जाते थे तो तुरंत एक्शन लेते थे दूसरा इन दिनों बहुत पेश्टन और सिंटेमेटिक है और उसके कारण उनको लगता है तो ऐसे ही थोड़ा जुकाम हो गया ऐसा हो गया कभी-कभी तो ओमी ने जनी दा और उसके कारण वो परिवार में पहले की तरह ही जिंदगी जीते हैं और परिणाम शुरूप पूरे अब परिवार लपेट जाता है और फिर इंटेंसिटी बढ़ती है तब हमारे ज्यान आता है जो आज परिवार के परिवार जो इसमें लपेट में आ रहे हैं उसका मूल कारण है शुरूप एसंटिमेटिक से होती है और केरलेस होती है उसका उपाय क्या है उसका उपाय है प्रो एक्टिव टेस्टिंग हम जितना ज्यादा टेस्टिंग करेंगे तो परिवार के साथ जैसे नॉर्मल जिनकी जीता है वो नहीं जीएगा और इसलिए हम अभी चर्चा जितनी वैक्सिन की करते हैं उससे ज्यादा चर्चा हमें करने की ज़रूत हैं बल टेस्टिंग पर देने जबते हैं और हमने सामने सेटिंग के लिए आ чист अध्य न हे वर फिर उसको पोजिटिव नेडिटिव मिल जाए और वो मैं समता हूं करम हमारे लिए थोड़ा बदलना पड़ेगा हमारे पास वाइरस को कंटेंड करने के लिए एक एहम तरीका है कि हम हूमन होस्ट को कंटेंड करें मैंने पहले भी कहा था यह कोरोना एक ऐसी चीज है कि जब तक आप उसको लेकर के नहीं आओगे घर में नहीं आता है और इसलिए हूमन सोर्स जो है हर एक को हमने जागरूत करना पड़ेगा उसने नियमों का पारंद करना होगा यह बहुत आवशक है और निश्चित तोर पर इसमें टेस्टिंग और ट्रेकिंग की बहुत बड़ी भूमिका है हम टेस्टिंग को लाइट न लें टेस्टिंग को हमें हर राज में इतना बढ़ाना होगा कि पॉजिटिव रेट कैसे भी करके पांच परसंट के नीचे लाकेर के रखाए और आपको याद होगा शुरू में जब करोना की खबरे आने लगी तो हमारे यहां कॉंपटिशन होने लगी वह राज्य तो निकम्मा है वहां बहुत बढ़ गया फलाना राज्य बहुत अच्छा कर रहा है राज्यों की आलोचना करना बढ़ा है फैशन हो गई थी तो पहली मिटिंग में मैंने आप सबसे कहा था कि संख्या बढ़ने से आप जराबी चिंता मत कीजिए उसके कारण आपको आपका परफॉमस बुरा है प्रेशन में मत रहिए आप टेस्टिंग पर बल दिए और वो बात मैं आज भी कह रहा हूं संख्या जादा है इसलिए आप गलत कर रहे हैं यह सोचन ही और जो आलोचना करने वाले हैं थोड़े दिन आलोचना सुननी पड़ेगी लेकिन रास्ता तो टेस्टिंग का ही है टेस्टिंग के कान आखड़ा बढ़ा आ जाता आने दीजिए उसके करण को राज्य अच्छा आये को राच्य बुरा है ऐसा मुल्यांकन का तरीका ठीक नहीं है और इसलिए मेरा आग रहा है कि इस प्रेशल से बाहर निकल जाएए टेस्टिंग को बल दीजिए भले पॉजिटिव के ज़्यादा आते हैं आने दीजिए लेकिन उसी कद हम उपाय कर पाएंगे और हमारी टारगेट सत्तर प्रतिशत सेवेंटी परसंट आठी पीसियाद टेस्ट करने का है कुछ जगह से मेरे पास खबर आई है मैंने वेरिफाइ नहीं किया है कि कुछ लोग जो आठी पिसियाद टेस्ट कर रहे हैं उसमें जो सेंपल लेते हैं उसमें बहुत लेथार्ज मिलता ही नहीं है अगर आपने उपर उपर से ले लिया मूह में सवड़ा सा डाल करके तो जो रिजर्ट आएगा तो नेगेटिव आने वाला है और इसलिए जब तक सुई को अंदर डाल करके सेंपल नहीं लेते हैं जिन राज्यों में यह हो रहा हैं इसको रोकने क्लिए को पुरे मोले को पुरे ट्रेनामेंट को सब को लपेट लेगा हमने पिछली मीटिंग में भी इस पर चर्चा की थी कि आर्टी पीसी आर्टेस्ट बनाने की ज़रोत है और फिर मैं कहता हूं कि प्रॉपर सेंपलिंग और प्रॉपर होना चाहिए आपने देखा होगा कुछ ल कुछ राज्यों को इसके लिए इंफा स्ट्रेक्टर बढ़ाने की ज़रूत होगी लेकिन इसे जितनी तेजी से करेंगे उतना ही मददकार होगा लेश्ट में शिफ्ट बनाने की ज़रूत करनी है तो मैं समझता हूं इसे भी किया जाना चाहिए साथ ही मैंने पहज़े पारण में करा कंटेंड में जोंट में टेस्टिंग पर हमें बहुत बल जिस कंटेंड में जोंट करें उसमें एक भी व्यक्ति टेस्टिंग के बिना देहना ने चाहिए आप देखिए आपको पढ़ना फटाफट मिलना शुरू हो जाएगा साथ जहां तक ट्रेकिंग का प्रश्ण है प्रसासनिक्स तरपर हर इंफेक्शन के हर कॉंटेक को ट्रेक करना टेश करना और कंटेंड करना इन बहुत तेजी की ज़रूत है 72 अवर्स में कम से कम तीस कॉंटेक्ट ट्रेसिंग से हमारा टार्गेट कम नहीं होना चाहिए एक व्यक्ति का खबर आया तो उसके तीस समंधित लोगों जो भी मिले हैं उसको हमने करना ही पड़ेगा कंटेंडमेंट जोन की भी सिमाएं स्पष्ट होनी चाहिए वेग नहीं होना चाहिए पूरे के मौले के मौले हिलाके के हिलाके ऐसा मत करो अगर दो फ्लैट है एक इमारत में छे मंजिला है तो फिर उतनों कोई करो बगल का टावर है उसको बात में देखो अधर्वाइस क्या होगा कि हम सब के सब सरल मार यही है कि महनत कम पड़ती है यह कर दो उस दिशा में मत जाएए आप सब इस दिशा में सक्रिये हैं बस हमारी सतर्ता में कोई कमी नहीं आनी चाहिए यही मेरा अगर रहेगा हमें यह सुनिश्चित करना है कि कोवीड फटिक के चलते जमीन तक जाते जाते प्रयासों में सुस्ती किसी भी प्रकार से नहीं आने देनी हैं कई राज्यों में कॉंटेक्ट ट्रेसिंग को पिरियोड इकली क्रॉस चेक करने के लिए भी टीम्स बनाकर काम किया है इसके अच्छे नतीजे मिले हैं हम सबको यह भी अनुभव है कि जहां कंटेन्मेंट जोन में हेल्थ मिनिष्ट्री की एसोपिस का और मैं मानता हूँ यह एसोपी बड़े अनुभव से तयार हुई है और समय समय पर उसको अप्डेड किया गया है उस एसोपी का प्रभावी पालन हो रहा है वहां बहुत अ दौरान अभी मोटाली रेट पर चिंता जता है यह कम से कम रहे इन पर भी हमें बहुत जोड़ देना है और उसका मूल कारण यह है कि वह रूटीन लाइब जीता है मामुली बिमारी हैसा मान लेता है पूरे परिवार में फैला देता है और फिर एक सिती बिगडने के बाद अस्पताल का गाता है फिट टेस्टिंग होता है और तब चीज़े हमारे हाथ से निकल जाती है हमारे पास हर फॉस्टल में देत एनालिसिस की जानकरी होनी चाहिए किस स्टेज में बिमारी का पता चला कब एडमिशन हुआ मरीज को कौन-कौन सी बिमारिया थी मृत्यों के पिछे अन्य क्या फैक्टर्स रहे ये डाटा जितना कॉम्प्रोएंसिव होगा हमें उतने ही जीवन बचाने में बहुत आसानी होगी साथियों मैं आपकी भी जानकरी में है कि एम्स दिल्ली हर मंगलवार और सुकरवार को इस विशए पर वेबिनार आयोजित करते हैं और देश भर के डॉक्टर्स उनसे जूरते हैं ये लगातार होते रहना चाहिए सबी राज्यों के हस्पताल इनसे जूरते रहें जो नेशनल क्लिकल मैनेजमेंट प्रोटोकॉल चल रहा हैं उनकी जानकरी सबको रहे ये भी जरूरी है और ये लगातार कॉम्मिनिकेशन की ववस्ता है जो मेडिकल फैकल्टी के लोग हैं उनको उनीकी भाशा में उनीको लोग समझाएं इसका प्रबंध है इसका लाब लेना चाहिए इसी तरह एंब्लेंसिज वेंटिलेटर और ऑक्सिजन अवेलेबिटी की भी लगातार समिक्षा आवश्यक है अभी तक जब इसली बार हम पीक में थे आज भी देश में उतना ऑक्सिजन का उप्योंग नहीं ह रहा है और इसलिए एक बार एनालिसिस कर ले हैं चीजों का रिपोर्ट को जड़ा वेरिफाइब कर ले हम साथ्यों एक दिन में हम 44 लाख वेक्षिनेशन के आंकड़े को भी पार कर चुके हैं वेक्षिनेशन पर कई बहत पपन बिंदू इस चर्था में हमारे सामने आया हैं देखे वेक्षिनेशन में भी आपके अधिकारियों को लगाईए दुनिया भर के समरुद्द से समरुद्द देश जिसके पांस सब सुविधाय उपलबता है उन्होंने भी वेक्षिनेशन के लिए जो क्राइटरिया ताई किये हैं भारत उनसे अलग नहीं है आप जरा स्टड़ी तो कीजिए आप पड़े लिए लोग आपके पास है जरा देखे तो सही और नए वेक्षिन डेवलप्मेंट के लिए जि रहा है और वेक्षिन के डेवलप्मेंट से लेकर स्टॉक और वेश्टे जैसे जरूरी बिंदों पर भी चर्चा हुई है यह बात सही है आपको मालूम है कि इतनी वेक्षिन बन पाती है अब यह असा तो नहीं है इतने बड़े-बड़े फैक्टरियां को रातो रात लग जही घृए है जया कि जू हमारे पास औากि चुकि इक मैं सारा मं रख करके हमें परना मिल जाएगा ये शो ठीक लही हैं हमें पूरे देश को खाल करके ही उसको मैनेजमेंट करना पड़ेगा कोविड मैनेजमेंट का एक बहुत बड़ा पार्ट वैक्षिन वेश्टेज यह रोकना भी है सात्यों वैक्षिन को लेकर राज सरकारों की सला सुझाव और सहमत इने सही देश राफी रण देती बनी है मेरा आप सभी से आगर होगा की हाई फूकर्ड डिस्ट्रिक्शन जो है उनमें 45 साल के उपर शत्व प्रतिशत वैक्षिन के लिए लगातार पयास कीजिए एक बार एक तो हैचिव करके देखिए मैं एक सुझाव देता क्योंकि यह कभी कभी बातार बदलने के लिए चीज़े बहुत काम आती है ग्यारा अप्रिल जोतिवा फुले जी की जन में जैनती है और 14 एप्रिल बाबा साब आप मेलकर जी की जन में जैनती है क्या हम 11 एप्रिल से 14 एप्रिल पूरे अपने राज में टीका उत्सव मना सकते हैं एक पुरा वातावन क्रेट कर सकते हैं टीका उत्सव का एक विशेस अभियान चलाकर हम ज्यादा से ज्यादा एलिजिबल लोगों को वैक्सिनेट करें कि जीरो वेस्टेज टाइक करें हम इन चार दिन जो है पुप्तिका उसो में जीरो विस्टेज होगा वूब हमारी वेक्सिनेशन के पुटिनेशन की संग्या बढ़ाजेगा हमारी वेक्सिनेशनी का और आपड़क्र कर सकते हैं एक का का सटिस्पेक्शन बिलेगा बात बादने में बहुत और मैं बारत सरकार को मैंने कहा हुआ है कि जितने ही मात्रा में हम वैक्सिनेशन पहुंचा सकते पहुंचाने का प्रयास करें हमारा प्रयास ही होना चाहिए इस ट्रिका उत्सों में हम जादा से जादा लोगों को वेक्सिनेट करें और वो भी एलिजेबल वर्ग को मैं देश के युगाओं से भी आगर करूंगा कि आप अपने आसपास के भी 45 साल के उपर के जो लोग हैं को वेक्सिन लगाने के लिए बदद करिए मेरी नवजवानों से विशेश अपील है आप हिल्दी हैं सामर्थवान है आप बहुत कुछ कर सकते हैं लेकिन अगर मेरा देश का नवजवान कोरोना के जो एसोपी जो प्रोटोकॉल से डिस्टंस मेंटेंग करने वाली बात हैं मास पहनने वाली बात हैं अगर मेरा देश का नवजवान इसको लीड करेगा तो कोरोना की कोई ताकत नहीं है को मेरे नवजवान तक पहुँच जाए हम पहले इस प्रिकोशन को करना चाहते हैं उससे ज्यादा उसको प्रोटोकॉल के लिए प्रेडित करें अगर हमारा नवजवान इसको बिड़ा उठालेगा खुद भी प्रोटोकॉल का प्लान करेगा और उसे भी करवाएगा तो आप देखिए वही स्थिति जैसे हम एक बार पिक पर जा करके निश्या आये थे दुबारा हम आ सकते हैं इस विश्वास के साथ हम आगे चाल से सरकार ने एक डिजीटल व्यवस्ता बनिया है जिससे लोगों को वैक्सीन में मदद मिल रही है और बहुत अच्छा अनुभव सब लोग लिखते भी हैं कि मिझे बहुत अच्छा अनुभवरा लेकि परिवारों को मदद करने के आप आगे आई है हमारे एंसी सी हो हमारे नसे सो यह हमारे राज्य के जो सरकार की विवस्ता हैं उनको हम काम में लगाएं ताकि लोगों को थोड़ी मदद मिले हमने इसकी चिंता करनी चाहिए शहरों में एक बहुत बड़ा वर्ग है जो विवस्ता को हमारी सरकारे मोबिलैज करें और उन्हें मैं प्राथ्चिता क्या धार पर हम वैक् Mind लगमाना अगर हुमारा प्रयास तो हमें एक पुन्य का काम का संतोर्श मिलेगा और हमें उनकी चिंता जरूर करनी चाहिए वैक्सिनेशन के साथ साथ हमें ये भी ध्यान रखना है कि वैक्सिन लगवाने के बाद भी लापरवाई न बरते सबसे बड़ी संकट यह हो गया है कि भाई अब मैं मुझे कुछ होगा ही नहीं देवन से मैं कह रहा हूँ दवाई भी और कड़ाई भी हमें लोगों को ये बार-बार पताना होगा कि वैक्सिन लगने के बाद भी मास्क गरे जो प्रोटोकॉल्स है उसका पालन और अनिवारी है इंडिविजन लेवल पर लोगों में मास्क और सावधानी को लेकर जो लापरवाई आई है उसके लिए फिर से जागरुकता जरूरी है जागरुकता के इस अभ्यान में हमें एक बार फिर समाज के प्रभावी वेक्तियों सामाजिक संगठनों सलिपरिटीज, ओपिनियन मेकर्स अपने साथ जोड़ना होगा और इसके लिए मेरा आग्रह है कि गवर्नर नाम की जो अपने हैं इस्टिटूट है उसका भी भरपूर उप्योद किया जाए क्या गवर्नर साब के नेतरुत्व में हैं, मुख्यमंत्री जी के महारदर्शन में हैं और पार्टी मिटिंग राज्य तो समसे पहले कर ले राज्य और पार्टी मिटिंग करें और और पार्टी मिले करके एक एक्शनेबल पॉइंट तय करें फिर मेरा आग्रह है कि गवर्नर साब और मुख्यमंत्री मिल करके चितने भी इलेक्टेड लोग हैं उनका वर्चुल वेबिनार करें पहले अर्बन बाड़ी का करें फिर रूरल बाड़ी का करें जितने लोग चुन करके आए हैं उनसे करें और उनके सामने सभी आपके एसेमली में जो जीत करके लोग आये हैं उसके जो फ्लोर लीडर हैं सब सम्मूदिन करें तो एक पॉजिटिव मैसेज अपने आप सुड़ू हो जाएगा कि इसमें राजनिती नहीं करनी है सबने मिलकर करना है तो मैं समझता हूँ एक तो यह प्रयास करना जाए दूसरा गव करके को बर्मिंग ने निताओं को मुलाकर कर एक समीट हो जाएं और बाकी लोगों को वर्चूइल जोड़ा जाएं जो सविल सुसाइटिस ये लोग हैं एक का समीट उनका कर लियाजाइं जया जो इससलिब्रिटिज हैं लेखंग हैं कलाकार हैं खेलारी हैं मैं समरता गवर्णर के माध्यम से इस प्रकार के लगातार भिन्द भिन्द समाजों के लोगों को जोडने का एक मुमेंट चलाए जाए और यही बात कि आप इन प्रोटोकॉल का फॉलो कीजिए टेस्टिंग पर बल दीजिए हमारा क्या हुआ हम एकदम टेस्टिंग गूल करके ब्रॉटिंग जीस जैसे परोटोम तो पाउचेगी कि पऊंचेगी हमने लड़ाय जीती ती विसमेस को ब्रोस नहीं था तब लड़ाई जीते थे तो आज हमें इस प्रकार्तेैं भैवित होने कि को जरूरूत नहीं है लोगों ब्रस होने नहीं जनाका अगर हम जिस तरीके से लड़ाई को लड़े थे उसी तरीके से लड़ाई को जीच सकते हैं और जैसा मैंने कहा पूरे फ़रीवार फैले लेपट में आ रहा है उसका मूल कारण जो मुझे नजर आता है फिर भी आप लोग इसको वेरिफाई कीजिए मैं क्लेम नहीं करा हूं किसी चीज़ का मैं सि से नए संकट में आ जाता है फिर पुरा परिवार संकट में आ जाता है और इसलिए मेरा आग्रह है प्रो एक्टिवली हमने टेस्टिंग पर बल देना होगा हमारे पास व्यवस्ता है हिंदुस्तान के हर जीले में लेप बन चुकी है एक लेप से शुरू किया था हमने आज लेकिन मैं कभी मुह खोलता नहीं हूं क्योंकि मैं मानता हूं यह हिंदुस्तान के लोगों की सेवा करना पवित्र हमारा जिम्यवारी है हमें इश्वर ने इस समय के कठीन परिस्तिति में सेवा करने का जिम्मा दिया है हमने इसको निभाना है जो राजनिति करना चाहते है वो कड़ी रहे हैं उनके लिए मुझे कुछ कहना नहीं है लेकिन हम सभी मुख्यमंत्री अपने राज्य के सभी दलों को बुला करके सभी प्रकार के लोगों को साथ रख करके अपने राज्य में स्थिति को बदलने के लिए आगे आएंगे मुझे पक्का विश्वास हैं इस संकट को भी हम देखते ही देखते पार करके निकल जाएंगे फिर एक बार मेरा यही मंत्र है दवाई भी और कड़ाई भी इस विशे में कोई कॉम्प्रमाइज मत कीजिए जी मैंने पिछली बार भी कहा था कि आपको जुकाम की दवा ले ल पहना ही पड़ेगा इस है खाज भी आसे आप पर भरोसा है आपके लेंगे चिंता ऎंगे और फोकस्टेस्टिंग कीजिए वेक्सिनेशन की व्यवस्ता एक लंबे कालखन के लिए है जो निरंतर चलानी होगी वो चलाते रहेंगे आज बल हम इस पर दाएं और जो एक टीका उत्सव एक ब्रेक्थू करने के लिए ताय किया है उस टीका उत्सव पर हम एक नई सफलता प्राप्त करें एक नया नाम आ सकता है मैं फिर एक बार आपके सुझावों की प्रतिक्षा करूंगा बहुत बहुत धन्यवाद है